आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए अब प्रश्न हल करते हैं। सावधान मनुष्य यदि विज्ञान तलवार तो इसे फेंक दे, इसे दे फेंक, तज कर मोह स्मृति के पार। पंक्तियों के रचयिता हैं। हमारे विकल्प दिए गए हैं नागार्जुन, दिनकर, अज्ञेय, निराला। ठीक है, तो प्रश्न को हम हल करते हैं। सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक, तजहर मोह स्मृति के पार में बताना है कि यह पंक्ति की रचयिता कौन है। तो इस पंक्ति के रचयिता कौन है? रामधारी सिंह दिनकर जी इस पंक्ति के रचयिता हैं। रामधारी रामधारी सिंह दिनकर, सिंह दिनकर जो है, जो पंक्ति दी है इसके रचयिता हैं। ठीक है, रामधारी सिंह दिनकर कौन थे? यह स्वतंत्रता पूर्व मतलब स्वतंत्रता के पहले एक विद्रोही कवि के रूप में मतलब मतलब जाने जाते हैं, एक विद्रोही कवि के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, जो हमारा अन्य विकल्प दिया गया है, नागार्जुन कौन थे? यह हिंदी और मैथिली के अप्रतिम लेखक और कवि थे। ठीक है, और जो तीसरा वाला विकल्प दिया है अज्ञेय कौन थे? तो अज्ञेय जो है इनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय था। यह कवि, शैलीकार, कथा साहित्य को एक महत्वपूर्ण मोड़ देने वाले कथाकार, संपादक और अध्यापक के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, और निराला जी का पूरा नाम क्या था? निराला जी का पूरा नाम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है और यह छायावादी युग के कवि माने जाते हैं। ठीक है, तो जो हमारा प्रश्न पूछा है, सावधान मनुष्य यदि विज्ञान तलवार है तो इसे फेंक दे, तजकह तजहर तजकरमोह स्मृति कबार, इस पंक्ति के जो रचयिता है वह रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। तो यहाँ जो दिनकर दिया है मतलब पूरा नाम नहीं दिया गया है, इनका पूरा नाम रामधारी सिंह दिनकर जी है। तो हमारा जो दूसरा वाला विकल्प है इस प्रश्न का सही उत्तर है। जो अन्य विकल्प दिए गए हैं पहला, तीसरा और चौथा वाला विकल्प गलत उत्तर है। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।